पोजपूरी फिल्मों की क्यूटी पाई कही जाने वाली एक्ट्रेस अनारा गुपता इन दिनों अपनी नई पारी को लेकर खासा चर्चाओं में हैं। फिल्म बनाने जा रही हैं। इस फिल्म में उनके उपोजट है उनके रियल लाइफ के हीरो करन सिंग और फ्रिंस। ऐसे में अनारा ने हमसे काफी सारी बाते की आईए बताते हैं आपको क्या कुछ बताया उन्होंने इस इंटर्व्यू के दरार। फिल्मों में बस गाने और रोमैंस से ही उनकी भूमी का को खत्म कर दिया जाता है। जब मैंने फिल्म दिल है हिंदुस्तानी की कहानी सुनी तो मुझे लगा कि इस फिल्म में हर किरदार के साथ नियाय किया जा सकता है छोटी छोटी भूमिका वाला किरदार भी इस फिल्म में काफी महत्पपूर्ण है दूसरा सवाल उनसे पूछा गया कि उनकी आने वाली फिल्म में उनका किरदार कैसा होगा इस सवाल के जवाब में उन्होंने बताया कि फिल्म दिल है हिंदुस्तानी में वो एक मुस्लिम नड़की का किरदार अदा कर रही है फिल्म के हीरो करन सिंग प्रिंस जिससे प्यार करने लगते हैं और मुझे पाने के लिए एक लंबी जंग लड़ते हैं इस जंग में पूरा समाज हमारे प्यार का दुश्मन होता है अंतितहा जीत प्यार की होती है अगला सवाल हमने अनारा से ये पूछा कि सेलिब्रीटीज अकसर अपने लव रिलेशन्स को छुपाते हैं लेकिन वो इस मुद्दे पर हमेशा खुल कर बोलती हैं क्या इसकी कोई खास वज़ा है इस सवाल के जवाब में अनारा ने कहा कि मैंने नकली जिन्दगी कभी नहीं जी और ना ही जूट बोलना सीखा है मैंने अपनी लाइफ में काफी स्ट्रगल किया है अगर मैं चाहती तो जूट पोल कर संखर्ष को कम कर सकती थी लेकिन मैंने अपने घरवालों से सीखा है सत्य परिशान होता है पर पराजित नहीं यही मेरे जीवन का मूल मंत्र है इसलिए मैंने करन सिंग प्रिंस से अपने रिष्टे को कभी नहीं चुपाया करन कफी समझदार इंसान है और उन्हें पता है कि जूट की बुनियात पर बना रिष्टा लंबा कभी नहीं चल सकता उसके बाद अपनी शादी को लेकर अनारा ने कहा कि शादी तो करनी है पर फिलहाल इस पारे में हम दोनों ने सोचा नहीं है करन फिल्मों में डेब्यू करने जा रही है और उनके लिए कुछ अच्छी फिल्में फिलहाल लाइन में है हम लोग पूरी तरह से फिल्म की तरफ समर्पित हैं करन में गजब की अभिने शमता है अभी वो उसमें और निखार लाने में बिजी है नेक्स्ट उनाइन न्यूसरूम से अभिलाश की रिपोर्ट